जय हिंद। Abhyas online class की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो सेक्शन में दोस्तों हम बात करने वाले हैं खाद्य निरीक्षक भर्ती परीक्षा एग्जाम प्रिपरेशन को लेकर के, और हमारा आज का क्लास है क्लास नंबर फाइव, जिसमें हम बात करने वाले हैं, नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जो है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम। क्योंकि दोस्तों यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है। इसके परिचय के बारे में बात करेंगे कि इसमें कितने भाग हैं उसके बारे में बात करेंगे, कितने अध्याय हैं उनके बारे में बात करेंगे, कितने धाराएँ हैं उनके बारे में बात करेंगे, परिचय को समझने की कोशिश करेंगे और उनके साथ ही साथ ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि प्रश्न जो है किस तरीके से पूछा जाएगा। तो पूरी तरीके से जो है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम का ये जो है पूरी तरीके से प्रस्तावना हो सकता है। ठीक है, तो वीडियो को दोस्तों शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा और नेक्स्ट में जो वीडियो आने वाला है उसमें हम लोग एक एक करके अध्याय कर को पर्टिकुलर जो है समझने की कोशिश करेंगे और उनमें आने वाले सभी धाराओं को डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक, तक ज़रूर देखिएगा, लगभग अठारह उन्नीस बीस मिनट का हो सकता है। ठीक है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है जरूर ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि आपके ही वीडियो जो है दोस्तों जब आप नोटिफिकेशन ऑन करोगे तो वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जाएगा और जो है वीडियोस को जो है लाभ आप ले सकेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों खाद्य निरीक्षक भर्ती परीक्षा का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक हो जाता है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम, और इसी के बारे में हम आज इस वीडियो में स्टार्ट करने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों पता नहीं ये कुछ जितने भी पार्ट में बनेगा हम उसको जल्दी से जल्दी कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। उसके बाद आवश्यक वस्तु अधिनियम पढ़ेंगे। उसके बाद दोस्तों उसी तरीके से खाद्य जो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम है उसको पढ़ेंगे। उसके बाद जो है खाद्य छत्तीसगढ़ खाद्य सुरक्षा अधिनियम दो हज़ार बारह है उसको पढ़ेंगे, क्योंकि वहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा। ये जो है पूरी तरीके से Syllabus में जो है इंक्लूड है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों खाद्य निरीक्षक भर्ती परीक्षा का हमारा जो पहला पॉइंट है वो है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम। तो चलिए देख लेते हैं। तो दोस्तों उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम जो है अगर हम लोग बात करें तो यह है पूरी तरीके से उपभोक्ता को संरक्षण प्रदान करने के लिए सारी जो विधायी प्रक्रियाएं हैं, अर्थात कहा जाए तो उसके लिए जो ये जो है पूरी तरीके से संविधान है। किसके लिए? उपभोक्ता के संरक्षण को रखने के लिए। ठीक है, तो दोस्तों अगर इसमें हम लोग टोटल बात करें तो हम लोग अगर कुल भाग की बात करें तो प्रश्न ये भी पूछेगा कि जो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम है उसमें कुल कितने अध्याय हैं। तो कुल कितने अध्याय हैं दोस्तों? तो ये आपके पास जो दिया हुआ है कुल अध्यायों की संख्या वो है दोस्तों चार है। ठीक है, तो और साथ ही साथ अगर पूछे तो कुल धाराओं की संख्या कितनी है, तो दोस्तों वो है इकतीस धाराएं हैं। अगर आप देखोगे सेक्शन वाइज तो उसमें क्या हो जाएगा, संख्या बढ़ जाएगा। जैसे देख सकते हो यहाँ पास धारा आठ है जिसमें क्या है, धारा आठ का भी है और धारा आठ ख भी है। उसी तरीके से आप देख सकते हो अट्ठाईसवां नंबर का धारा आप देख रहे हो तो उसमें अट्ठाईसवां का भी आपको देखने को मिलेगा। उनतीसवां धारा है तो उनतीसवां का भी आपको देखने को मिलेगा। तीस धारा है तो तीस का भी देखने को मिलेगा। इस तरीके से उपधाराओं को मिलाकर के इसकी संख्या ज़्यादा हो जाती है। तो कुल धाराओं की जो संख्या है वो है इकतीस, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं अब इसमें कौन-कौन सी धारा जो है कौन-कौन से भाग में बटा हुआ है। तो सबसे पहले जो होता है आ, किसी भी आ, अधिनियम, तो उसमें जो स्टार्टिंग होता है वो उसका परिचय होता है, प्रारंभिक होता है। तो अध्याय एक में जो है प्रारंभिक जानकारी दी गई है, ठीक है। तो प्रारंभिक जानकारी में दोस्तों पूरी तरीके से बताया गया है। और हम लोग बात कर लेते हैं भाग अध्याय एक में। प्रश्न आपसे ये भी पूछ सकता है कि अध्याय एक में कुल कितनी धाराएं हैं। तो दोस्तों अध्याय एक में आपको तीन धाराएँ जो है देखने को मिलेगी, ठीक है। पहला धारा क्या है याद कर लीजिए, लघु शीर्ष सीमा, आरंभ और जो है लागूता, ठीक है। मतलब लघु शीर्षक, सीमा, प्रारंभ एवं लागूता। और दूसरा जो है दोस्तों परिभाषा, इन सब के बारे में आपको परिभाषा देखने को मिलेगा। इन सब के बारे में मैं डिटेल बताऊंगा, जो हमारा इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट आएगा उसमें पहला अध्याय को ही कवर करेंगे, ठीक है। तो देखिए इसमें जो है दोस्तों पूरी तरीके से इसमें जो बताया गया है किस किस के बारे में परिभाषाएँ बताई गई है। तो देखिए समुचित प्रयोगशाला, इसका अर्थ क्या होता है इन सब के बारे में बताया जाएगा। शाखा कार्यालय क्या होता है, शिकायतकर्ता कौन होता है, किस चीज़ को शिकायतकर्ता कहेंगे, शिकायत का मतलब क्या होता है, इन सब के बारे में बताएंगे, उपभोक्ता क्या होता है, इन सब के बारे में, ठीक है। तो इन सबसे प्रश्न ये भी पूछ सकता है कि जो उपभोक्ता है इसको किस धारा में परिभाषित किया गया है। तो जितने भी परिभाषा है ना दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ धारा दो में भाग एक के अंतर्गत जो है परिभाषित किया गया है। तो उपभोक्ता किसको कहेंगे ये परिभाषित किया गया है, उपभोक्ता विवाद को परिभाषित किया गया है, त्रुटि, कमी, जिला फोरम, माल उत्पादक, सदस्य, रा, राष्ट्रीय आयोग, अधिसूचना, व्यक्ति, निर्धारित और विनिमय, इन जैसे शब्दों के लिए दोस्तों पूरी तरीके से शब्द जो है इनमें परिभाषित किया गया है। क्यों क्यों देखें, उसके बाद जो है विनिमय व्यक्ति है, उसके बाद विनिमय है, उसके बाद प्रतिबंध व्यापार अभ्यास जो कि अणा है, उसके बाद है दोस्तों आ, मतलब उसके बाद है नकली माल सेवा, उसके बाद व्यापारी, अनुसूचित व्यापार व्यवहार, इन सब के बारे में परिभाषित किया गया है। और जो हमारा धारा तीन है वो किसी अन्य कानून कमी की अधिनियम को नहीं है, इसके बारे में बताता है। तो जब हम अध्याय पढ़ेंगे तो इसके बारे में मैं डिटेल आपको बताऊंगा। तो देखिए जब हमने स्टार्टिंग में जब जैसे आपने संविधान पढ़ा होगा कॉन्स्टिट्यूशन, तो पहला जो है भारत अर्थात मतलब इंडिया अर्थात भारत के नाम से जाना जाएगा, इन है ना, धारा पढ़े हैं ना। उसके बाद क्या पढ़े हैं उसका सीमा और सीमा क्षेत्र, ठीक है। तो किसी को विदेश से मिलाना और किसी अंत खुद के राज्य को तोड़ करके अलग राज्य का निर्माण करना, तो ये अनुच्छेद तीन चार इन सब में हमने पढ़ा है। उसी तरीके से इसमें भी आपको देखने को मिलेगा। पहला जो है पूरी तरीके से परिचय से रिलेटेड रहेगा। दूसरा अनुच्छेद है दो, दूसरा धारा है दोस्तों जिसको परिभाषा से रिलेटेड है। और तीसरा जो है आप याद रखते जाइए साथ ही साथ, ठीक है। तीसरा जो है दोस्तों वो है नए कानूनों का कमी में अधिनियम नहीं होगा। अब बात कर लेते हैं अध्याय दो। अध्याय दो में दोस्तों आपको पाँच और दो उपधाराएं देखने को मिलेगा। ठीक है, तो पांच धाराएं कौन कौन सी है, तो धारा चार, धारा पाँच, धारा छः, धारा सात, धारा आठ और धारा आठ का धारा आठ ख। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों अगर हम देखें इसमें पांच धाराएं हैं और उपधाराओं के समेत मिला करके हम लोग देखते हैं तो सात धाराएं हमको देखने को मिलता है। तो चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों इसमें प्रमुख धारा कौन कौन सी है। तो आ, हम देख लेते हैं अध्याय तीन में है उपभोक्ता संरक्षण परिषदें, मतलब उपभोक्ताओं का संरक्षण करने के लिए परिषद बनाया गया है केंद्रीय स्तर पर और राज्य स्तर पर। ठीक है, जिला स्तर पर हम जो पढ़ेंगे वो अध्याय तीन में पढ़ेंगे। ठीक है, डिटेल में उसमें दिया गया है, इसमें सिर्फ हल्का सा जानकारी आपको धारा आठ का में देखने को मिलेगा। तो देखिए केंद्र उपभोग केंद्र के सेंटर पर रखते हुए उपभोक्ता संरक्षण परिषद बनाया गया है, उसका सदस्य कौन होगा, उनका कार्यकाल क्या होगा, उनके जो मीटिंग होगा कितना समय तक होगा, इन सब के बारे में भाग दो के चैप्टर जब हम पढ़ेंगे उसमें देखेंगे। उसके बाद है केंद्रीय परिषद की सभाओं की प्रक्रिया। ठीक है, मतलब किस तरीके से इसकी प्रक्रिया होगी, कौन जो है उपस्थित होगा, इसकी अध्यक्षता कौन होगा, अगर अध्यक्ष नहीं है तो उसके अध्यक्ष के बदले में कौन जो है निर्णय ले सकता है, तो ये धारा पाँच में देखने को मिलेगा। धारा छः में कहता है कि केंद्रीय परिषद का जो उद्देश्य है वो क्या होगा, उद्देश्य उनके बारे में बताया गया है। और दोस्तों आपको एक पॉइंट बता देता हूँ, जो केंद्र परिषद का जो उद्देश्य है वही राज्य परिषद का उद्देश्य है, ये दोनों के दोनों क्या है दोस्तों, कॉमन है। ठीक है, दोनों के दोनों कॉमन है, लेकिन इसमें धारा आपको याद रखना होगा। धारा छः में केंद्र परिषद का जो है उपभोक्ता के लिए उद्देश्य है, उसी तरीके से धारा आठ ख में जिला परिषद का जो है उद्देश्य है, और साथ ही साथ दोस्तों जिला उपभोक्ता जो संरक्षण है परिषद अर्थात अर्थात राज्य का भी परिषद, मतलब कहा जाए तो आपको तीनों जो है समान रूप से देखने को मिलेगा। कौन कौन सा, जिला परिषद का उद्देश्य, राज्य परिषद का उद्देश्य, जिला परिषद का उद्देश्य, ये तीनों के तीनों जो है कॉमन हो जाएंगे। पहला क्या है, छठवां केंद्रीय परिषद का उद्देश्य धारा छः में है। धारा आठ में क्या है, राज्य परिषद का उद्देश्य, आठवां ख में क्या है आपको जिला परिषद का उद्देश्य, कहीं ना कहीं ये सभी सभी समान होगा। ठीक है, धारा सात क्या कहता है कि राज्य उपभोक्ता संरक्षण परिषद के बारे में बताता है, और धारा आठ का जो बताता है दोस्तों जिला उपभोक्ता संरक्षण परिषद के बारे में बताता है। ठीक है, तो यहाँ तक समझ आ गया, एक बार क्लियर कर देता हूँ फिर से। पहला जो आपका बताएगा केंद्रीय संरक्षण केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद और उनकी जो है सभाओं के बारे में उसका जस्ट आगे वाला धारा बताएगा और उसका उद्देश्य जो है आगे वाला बताएगा। ठीक है, केंद्र कंप्लीट हो गया। अब चलते हैं राज्य में। तो राज्य के लिए दोस्तों धारा सात होगा राज्य उपभोक्ता संरक्षण, और राज्य उपभोक्ता संरक्षण के बाद उनका उद्देश्य क्या होगा, धारा आठ में है, और धारा आठ के अंतर्गत हमको जिला भी संभालना है तो राज्य वाला ही संभालेगा, है ना। तो धारा आठ का के अंतर्गत जिला उपभोक्ता परिषद है और धारा आठ का के अंतर्गत जिला परिषद उद्देश्य है। तो यहाँ तक समझ आ गया। अब देखते हैं नेक्स्ट है अध्याय तीन। अध्याय तीन जो है दोस्तों काफ़ी लंबा है और सबसे बड़ा अध्याय है, इसको कवर करने में लगभग मुझे तीन से चार वीडियो जो है कवर करना होगा। ठीक है, तो इसको चलिए देख लेते हैं इसमें क्या क्या दिया हुआ है। इसमें उपभोक्ता विवाद निवारक एजेंसी है, क्योंकि आपको जो है टॉप से लेकर के मतलब कहीं ना कहीं आपको नीचे से प्रॉब्लम हो रही है ना, तो मतलब का क्या है, आपको कोई केस लड़ रहे हैं तो नीचे जाएंगे फिर ऊपर जाएंगे, तो ऊपर जाते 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 आप मतलब आप पहले नीचे फोरम में जाएंगे, फिर ऊपर जिला में जाएंगे, जिला के बाद जो है आप कहाँ जाएंगे, उच्च न्यायालय, मतलब इनका जो है अलग से न्यायालय है उसमें। उसके बाद अगर वहाँ से नहीं होता है तो फिर से ऊपर में जाएंगे, फिर लास्ट में जो है सर्वोच्च न्यायालय। इस तरीके से क्रम है। तो इन सबको बारे में आपको जो है अध्याय तीन में पढ़ना है। तो कौन उपस्थित होगा, कौन उपस्थित नहीं होगा, इसका जो चेयरमैन कौन होगा, इनका क्रियान्वयन कौन करेगा, मुआवजा कितना मिलेगा, प्रक्रिया क्या होगी, इन सबको पढ़ेंगे तो काफ़ी लंबा चैप्टर है अध्याय तीन। ठीक है, उपभोक्ता विवाद निवारक एजेंसी कौन सा अध्याय में आता है, इन सब के बारे में प्रश्न अगर पूछा जाए तो आप क्या जवाब दोगे, भाग तीन। ठीक है, ओके, इतना सरल है। अध्याय तीन इसमें क्या बताया गया है, उपभोक्ता निवाद निवारक एजेंसी। ठीक है, भाग दो अर्थात अध्याय दो, अध्याय दो में क्या बताया गया है, उपभोक्ता संरक्षण परिषदें, जिसमें है केंद्र, सेंट्रल, राज्य और जिला। ठीक है, और उसके साथ ही एजेंसी है जो अध्याय तीन में बताया गया है। कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइएगा। तो इसमें धारा नौ है। ठीक है, तो धारा नौ जो है दोस्तों उसमें क्या बताया गया है कि उपभोक्ता विवाद निवारक एजेंसी की स्थापना, और दसवां दिया है जिला मंच की बनावट, मतलब उसमें जिला मंच किन किन सदस्यों को मिला करके बनाता है, इनके संरचना के बारे में बताया गया है, इनके कार्य क्षेत्र के बारे में बताया गया है धारा ग्यारह में। ठीक है, दस में क्या होगा, जिला मंच की बनावट बनेगी। ग्यारह में जो है जिला मंच का जो है क्षेत्राधिकार रहेगा। उसके बाद दोस्तों बारह में आपको देखने को मिल जाएगा आ, तरीका जिसमें शिकायत की जाएगी, मतलब किस तरीके से जो है आप शिकायत इसमें कर सकेंगे। उसके बाद दोस्तों आपका जो है शिकायत की प्रविष्टि का प्रक्रिया है धारा तेरह में। उसके बाद है धारा चौदह जिसमें जिला मंच की छानबीन, अर्थात अगर कोई आपके पास आप केस लेकर के जाते हैं तो कहीं ना कहीं तो वो जो है सीधा निर्णय ले ऐसा तो नहीं होगा ना, कहीं ना कहीं उनके द्वारा भी छानबीन किया जाएगा कि ये जो केस लेकर के आया है वो सही है या गलत है। उसके बाद क्या है पंद्रह में जो दिया है अपील दिया है। उसके बाद है राज्य आयोग की बनावट, मतलब कहीं ना कहीं जिला जो है कंप्लीट हो जाता है, अगर आप संतुष्ट नहीं है तो आप राज्य में जाओगे तो राज्य के बारे में भी आपको जानना पड़ेगा। ठीक है, तो राज्य आयोग की बनावट किस तरीके से होती है। उसके बाद है राष्ट्रीय आयोग का क्षेत्राधिकार क्या है, तो यह जो है अनुच्छेद मतलब धारा सत्रह में आपको देखने को मिलेगा। धारा सत्रह का में जो है मामलों का स्थानांतरण, एक स्थान से दूसरे स्थानांतरण जो कार्य क्षेत्र है उसमें स्थानांतरित करने के लिए धारा सत्रह का के अंतर्गत है। और धारा ख में आप जो है आपको सर्किट न्यायपीठें हैं उनके बारे में आपको देखने को मिलेगा। इन सब के बारे में दोस्तों मैं डिटेल में आपको बताऊंगा जब इनका क्लास चलेगा तब। ठीक है, नेक्स्ट क्लास जो है आने वाला है भाग अध्याय एक को लेकर के। उसके बाद है दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट जो है वो है अट्ठारह। धारा अट्ठारह क्या कहता है, राज्य आयोग पर लागू प्रक्रिया है, मतलब कौन कौन सी जो है प्रक्रिया जो है लागू है राज्य सरकार को। और उसके बाद है अट्ठारह का में विलोपन, मतलब कौन सा केस है जिसको विलोपित कर देने का अधिकार जो है और कौन से कंडीशन में जो है विलोपित कर पाएंगे, इन सब के बारे में इसमें पढ़ेंगे। उसके बाद है उन्नीसवां फिर है अपीलें, और उन्नीस का में है आपको देखने को मिलेगा अपील की सुविधा। तो दोस्तों कहीं ना कहीं देखिए आपने जो संविधान पढ़ा होगा उन्नीस उन्नीस है ना, धारा सॉरी अनुच्छेद उन्नीस, जिसमें क्या आपको स्वतंत्रता का अधिकार मिला हुआ है, आपको याद होगा। तो उसके तहत जो है आप अपीलें भी कर सकते हैं।
एक उसका उस इससे कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ मैं कंपेयर करके बता रहा हूँ, मर्ज कर दीजिए थोड़ा सा। तो आपको जो है अपील करने का अधिकार है अनुच्छेद 19 के तहत, और अनुच्छेद 19 के तहत आपको सुनने का भी अधिकार तो नहीं है, लेकिन क्या हो जाएगा, आप सुन सकते हैं, ठीक है। तो अपील को आपको सुनने का भी अधिकार है अनुच्छेद उन्नीस का के अंतर्गत। उसके बाद है दोस्तों अनुच्छेद 20, जिसमें राष्ट्रीय आयोग की बनावट। भाई आपको कहीं ना कहीं राज्य से संतुष्टि नहीं मिली तो आप क्या करोगे, राष्ट्रीय लेवल पर जाओगे, तो आपको उसके स्ट्रक्चर को भी समझना होगा ना। तो उन स्ट्रक्चर को समझने के लिए दोस्तों यहाँ पास है राष्ट्रीय आयोग की बनावट, ये किस तरीके से बना हुआ है, राष्ट्रीय आयोग का क्षेत्राधिकार, वो कितने क्षेत्र तक जो है अपना निर्णय ले सकता है उसके बारे में है, राष्ट्रीय आयोग को लागू शक्ति जो है उसके बारे में और उसकी प्रक्रियाओं के बारे में, और साथ ही साथ धारा 22 का के बारे में जो एक पक्षीय है उद्देश्यों को अस्वीकृत करने की जो है शक्ति उसमें दी गई है। और साथ ही साथ बाईस ख में मामलों का सत, जो है स्थानांतरण, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान तक जो है मामलों का स्थानांतरण किया जा सकता है, जैसे राज्य में किया गया था, ऊपर हमने देखा ना था, राज्य में भी क्या कर सकता था, स्थानांतरण कर सकता था, ठीक है। देखिए यहाँ पास कौन सा है, धारा सत्रह का में मामलों का स्थानांतरण किया गया था और सत्रह खा में सर्किटे न्यायपीठें जो है थी उनका जो है बताया गया है। उसी तरीके से देख सकते हो यहाँ पास जो है मामलों का स्थानांतरण बाईस ख में है और वहाँ पास सत्रह ख में था, ठीक है, क में था, ख में था मामलों का स्थानांतरण, और ग में है आपको सर्किट न्यायपीठें। उसके बाद है घ में जो है दिया हुआ है, देखिए बाईस में बहुत सारी धाराएँ हैं, ठीक है, बाईस है, बाईस का है, बाईस ख है, बाईस ग है, बाईस घ है, ठीक है, जिसमें अध्यक्ष के कार्य के रिक्त स्थान पर आ, कौन जो है अपना निर्णय लेगा, इनके बारे में है। उसके बाद है अपील, उसके बाद आदेशों का अंतिमता, मतलब आदेश को किस तरीके से अंतिम किया जाता है, उसी तरीके से धारा चौबीस में है का परिशमन अवधि, अर्थात परिसीमन अवधि। उसके बाद है चौबीस ख के अंतर्गत प्रशासनिक नियंत्रण। उसके बाद है दोस्तों पच्चीस जिला मंच न्यायालय, मतलब जिला मंच, इनके बारे में भी देखेंगे। राज्य आयोग तथा अथवा राष्ट्रीय आयोग के आदेशों का प्रवर्तन, इसके बारे में भी देखेंगे डिटेल तरीके से कौन सा है इसमें। धारा 25, धारा 26 कहता है तुच्छ और कष्टप्रद शिकायतों की अस्वीकृति, मतलब जो तुच्छ है और कष्टप्रद नहीं है, ठीक है, तो उनको जो है शिकायत को अस्वीकृत करने का जो है अधिकार है, ठीक है। मतलब छोटे-छोटे जो केसेस हैं उनके लिए कहीं ना कहीं शिकायतों को अस्वीकृत करने का भी अधिकार के बारे में भी बताया गया है। लेकिन बहुत सारे एजेंसियाँ होती हैं भाई, जैसे किसी ने फ्रॉड किया, एक एक रुपये का, का भी अगर कोई फ्रॉड कर रहा है और लाखों लोगों से कर रहा है फ्रॉड, तो वो क्या हो जाएगा, कहीं ना कहीं एक लाख रुपए उसके पास जो है कलेक्ट हो चुका है, फ्रॉड हो चुका है, तो क्या आप उसको तुच्छ समझोगे? तो इस तरीके को लेकर के भी जो है इसमें बताया गया है। उसके साथ ही साथ दोस्तों शक्तियाँ भी बताई गई है और धारा सत्ताईस का के अंतर्गत, धारा सत्ताईस के अंतर्गत जारी किए गए आदेश के विरुद्ध अपील करने का भी अधिकार जो है इसमें के बारे में बताया गया है, ठीक है। मतलब कोई इसके अंतर्गत जो है आदेश जारी कर दिया गया है उसके विरुद्ध भी आप अपील कर सकते हैं कि ये कहीं ना कहीं ये आदेश जो है गलत है और इस पर जो है सुनवाई की जाए करके, ठीक है। तो ये किसके अंतर्गत आता है, धारा सत्ताईस के अंतर्गत आता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों धारा अध्याय चार। अध्याय चार जो है विविध है, इसमें कुछ कुछ जानकारी आपको देखने को मिलेगा जो अट्ठाईस से लेकर के तीस तक है, ठीक है। जो ऊपर में हमने देखा था दोस्तों भाग तीन, तो प्रश्न कर पूछे भाग तीन में जो है धारा कहाँ से कहाँ तक है, तो नौ से लेकर के दोस्तों सत्ताईस तक है, ठीक है। तो अब इसको याद रखिए। अब बात कर लेते हैं धारा चार की, जिसमें नाम है विविध। बहुत सारी विविध जो है इसमें धाराएं रखी गई है। तो इसमें जो है दोस्तों धारा अट्ठाईस में कहता है कि अच्छे विश्वास में ही की गई कार्रवाई की सुरक्षा, अट्ठाईस का में नोटिस इत्यादि का दिया जाना, और उनतीस में दिया है कठिनाइयों को हटाने की शक्ति, और उनतीस का में दिया है अप्रमाणिक आदेशों की नियुक्ति एवं रिक्तियां अथवा त्रुटि नहीं। तो इनके बारे में हम डिटेल में देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। फिलहाल आप इसको याद रखिए। तीसवां में है नियमों को बनाने की शक्ति, मतलब तीस में जो है दोस्तों आप किस तरीके से नियम बना सकते हैं, हम नहीं, संसद या फिर इनके द्वारा डिपार्टमेंट है इनका, वो जो है नए नियम बनाने की शक्ति उनको प्रदान करती है। उसी तरीके से तीस का में जो है विनिमयों को बनाने के लिए राष्ट्रीय आयोग की शक्ति, और इकतीस में दोस्तों संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष प्रतिपादित किए जाने वाले नियम एवं शर्तों के बारे में बताया गया है। तो दोस्तों अभी तक थी ये जानकारी जो है धारा से रिलेटेड, जहां से प्रश्न पूछा जा सकता है। इंपॉर्टेंट है, छोटे-छोटे हैं, आपको इन सबको याद रखना होगा। अगर मैं इसके बारे में जो क्लासेस स्टार्ट होगी ना तो इनके बारे में मैं डिटेल में आपको बताऊंगा, तो कहीं ना कहीं ये धाराएँ आपको कंफ्यूज हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं आप इनको जो है पूरी तरीके से नोट करके रखिए कि अध्याय एक में कितनी धाराएं हैं, तीन धाराएं हैं। अध्याय दो में कितनी धाराएं हैं, पांच धाराएं हैं, और उपधाराओं को मिलाकर के कितनी धाराएं हैं, सात धाराएं हैं, ठीक है। उसी तरीके से धारा मतलब अगर ये भी पूछ सकता है कि अध्याय दो में आ, किनका वर्णन है, तो उपभोक्ता संरक्षण परिषदों का जो है वर्णन है, ठीक है। अध्याय तीन में किसका वर्णन है, उपभोक्ता निवारक जो विवाद निवारक एजेंसियां हैं उनके बारे में है, ठीक है। और वो एजेंसियां नहीं है, कुल मिलाकर के केंद्र, राज्य, जिला, ये जो है पूरी तरीके से शामिल है, ठीक है। तो ये थी दोस्तों जानकारी आपके लिए। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें आपको समझ आ चुकी होंगी। नेक्स्ट जो है दोस्तों उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम का अध्याय एक, जिसमें हम पूरी तरीके से समझेंगे, क्योंकि अध्याय एक जो है उसमें कितना धाराएं आती है दोस्तों, तीन धाराएं आती है। पहला धारा तो देख सकते हो आप यहाँ पर लघु शीर्षक, सीमा, आरंभ एवं लागूता। तो यह जो है दोस्तों क्या क्या इसमें जो है सीमा है उन सब के बारे में बताया गया है। अध्याय दो कहीं ना कहीं दोस्तों बहुत ज़्यादा लंबा है, क्योंकि प्रत्येक शब्द जो मैंने ऊपर में बताया उन सभी का दोस्तों हमको क्या करना पड़ेगा, पूरी जानकारी, पूरा चीज़ों को यहाँ पर देख सकते हो ये, ठीक है। इन सबको कहीं ना कहीं हमको समझना होगा कि इनका अर्थ क्या होता है, तो कहीं ना कहीं नेक्स्ट जो पार्ट आएगा वो थोड़ा सा लेट हो सकता है, लंबा हो सकता है, तो उनको भी आपको समझना होगा। तो चलिए इसमें थोड़ा सा मैं बता देता हूँ धारा एक के बारे में। तो जो लघु शीर्षक, सीमा, आरंभ एवं लागूता, जो कि क्या है, पहला भाग अध्याय है प्रारंभिक। तो इसमें दोस्तों बताया गया है पॉइंट में कि यह अधिनियम जो है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी कहा जाएगा, ठीक है। तो इसका पूरा नाम जो है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के नाम से जाना जाएगा। जैसे हमने पढ़ा है भारत के संविधान में कि अनुच्छेद एक में क्या कहा गया है कि जो भारत है, मतलब इंडिया है, अर्थात भारत जो है उस नाम से जाना जाएगा हम अपने अपने देश को, ठीक है। इसी तरीके से इस जो नियम है उसको क्या नाम से जाना जाएगा, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी। दूसरा क्या है, इसका विस्तार जम्मू कश्मीर राज्य के सिवाय संपूर्ण भारत पर होगा। अब ये जो है पूरी तरीके से हट चुका है, तो आप इसको ध्यान मत दीजिएगा। अब जम्मू कश्मीर में भी ये अप्लाई हो चुका है, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं तीसरा पॉइंट जो दिया गया है, इसे उस तिथि में क्रिया में लाया जाएगा जब केंद्रीय सरकार अधिसूचना द्वारा इसे लागू करे और इस अधिनियम के विभिन्न उपबंधों के लिए विभिन्न राज्यों के लिए विभिन्न तिथियां निर्धारित की जा सकती है। ये पूरी तरीके से लागू हो चुका है, तो आप ध्यान मत दीजिएगा। अधिसूचना द्वारा केंद्रीय सरकार द्वारा स्पष्ट रूप से प्रदान किए गए को सुरक्षित करते हुए यह अधिनियम सभी वस्तुएं एवं माल के लिए क्या होता है, लागू होता है, ठीक है। तो ये था दोस्तों धारा एक। धारा दो है, काफ़ी लंबा है और उसके बारे में हम लोग नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो हर प्रत्येक शब्द जो है उनके बारे में डिटेल में बताया गया है। जैसे समुचित प्रयोगशाला, तो समुचित प्रयोगशाला क्या कहा जाता है, उसमें किस चीज़ को जो है समुचित प्रयोगशाला कहा जाएगा, तो आप जनरल भाषा में बोल सकते हो, लेकिन ये जो है पूरी तरीके से अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं मेंस के लिए तो कहीं ना कहीं आपके लिए बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। जैसे मैं बोल दूँ शाखा कार्यालय, तो इसका तात्पर्य क्या होगा भाई, आगे जब हम पढ़ेंगे शाखा कार्यालय बोलूँगा तो आपको समझ आ जाना चाहिए कि इससे रिलेटेड है। शिकायतकर्ता बोलूँ तो आपको इनकी जो भाषाएँ हैं उस आधार पर आपको पता होना चाहिए कि शिकायतकर्ता कौन होता है। जो उपभोक्ता है वो शिकायतकर्ता होता है, जो केंद्र और राज्य वो भी शिकायतकर्ता हो सकता है, ठीक है। तो इन सब के बारे में हमने पहले भी पढ़ चुका है, अब भले आपको याद होगा या नहीं होगा मुझे नहीं पता, लेकिन आपको ज़रूर याद करना है भाई, ठीक है। तो चलिए, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और जो चीज़ समझ नहीं आ रहा है उसको ज़रूर पूछिएगा। और इसको तो आपको याद रखना ही है, धाराओं को यहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। मैं बार बार बोल रहा हूँ, यहाँ से प्रश्न जो है पूछा जाएगा। प्रिपरेशन आपको लगातार करते रहना है, और जो चीज़ समझ नहीं आ रहा है दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट करके ज़रूर पूछेगा। और अन्य वीडियोज़ जो हैं आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में उसको सजो करके रखा हूँ, कहीं ना कहीं वो जो है आपके लिए बहुत ही काम आने वाला है, ठीक है। इसके अलावा जो दोस्तों और भी कोई सवाल हो तो मुझे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। अगर इसका Pdf अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, और साथ ही साथ उसको मैं जो है टेलीग्राम में डालने की कोशिश करूँगा, या फिर जो है पर्सनली व्हाट्सअप भी कर सकता हूँ, ठीक है। तो हो सके तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा इसी वीडियोस के नीचे में, तो मैं टेलीग्राम में आपको प्रोवाइड कर दूँगा, ठीक है। तो टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, Abhyas online class, और पुराने जो Pdf है उसको मैं पहले ही वहाँ अपलोड कर दिया हूँ, वहाँ पर आप जा करके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, तो मुझे दीजिए इजाज़त। Take care, all the best, जय हिंद।